कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे और अभी तक जो मेरी वीडियोस हैं वो आपको पसंद आई होंगी और शायद समझ भी आ रहा होगा आपको। और अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप उसको कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ सकते हैं। तो अब चलते हैं हम अपने इस आज के टॉपिक पे। आज का टॉपिक है हमारा केमिकल प्रॉपर्टी ऑफ मेटल। तो केमिकल प्रॉपर्टी ऑफ मेटल के बारे में बताने से पहले मैं आपको रिएक्टिविटी सीरीज़ के बारे में बताना चाहूँगी, क्योंकि जो मेटल की केमिकल प्रॉपर्टी है वो रिएक्टिविटी सीरीज पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है। तो ये रिएक्टिविटी सीरीज होती क्या है? The arrangement of metal in a vertical column in the order of decreasing reactivities is called reactivity series of metal. ठीक है, तो आप साइड में ये जो पिक्चर देख रहे हैं तो पिक्चर आपको दिखाई दे रही होगी, उसमें रिएक्टिविटी सीरीज की ये पिक्चर है जिसमें potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, tin, lead, copper, mercury, silver, gold आपको दिया हुआ है। तो जो सबसे ऊपर पोटेशियम और सोडियम दिया हुआ है, ये जो मेटल है ये हाईली रिएक्टिव मेटल होती है। इसके बाद आप नीचे देखिए, सबसे नीचे जो आपको मरकरी, सिल्वर और गोल्ड दिया हुआ है, ये जो मेटल है वो लीस्ट रिएक्टिव मेटल होती है। तो अगर हम देखते हैं ऊपर से नीचे की तरफ अगर हम चलते हैं तो जो मेटल है उनकी रिएक्टिविटी डिक्रीज होती जाती है। यही होती है रिएक्टिविटी सीरीज। और जो केमिकल प्रॉपर्टी ऑफ मेटल है ये इस पे बहुत डिपेंड करता है। केमिकल प्रॉपर्टी ऑफ मेटल में सबसे पहले हम देखेंगे reaction of metal with oxygen. Oxygen के साथ जब मेटल रिएक्ट करती है तो मेटल ऑक्साइड बनाती है। मेटल ऑक्साइड जो होते हैं वो बेसिक इन नेचर होते हैं और metal oxide being basic turn red litmus solution blue, क्योंकि बेसिक होते हैं तो वो रेड लिटमस सोल्यूशन को ब्लू में कन्वर्ट कर देते हैं। इसके बाद जितनी भी ऑक्सीजन से रिएक्शन होती है मेटल की, वो जो हमने पहले रिएक्टिविटी सीरीज देखी थी, जो मोस्ट रिएक्टिव मेटल्स होती हैं वो क्या करती हैं, वो रूम टेम्परेचर पर ही रिएक्ट कर जाती हैं। फॉर एग्जाम्पल लेते हैं हम सोडियम मेटल का। जो सोडियम मेटल है ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करती है और सोडियम ऑक्साइड बनाती है, और sodium oxide basic in nature होता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे सोडियम मेटल ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके मेटल ऑक्साइड बना रही है, ये बेसिक होता है नेचर में। और अगर हम एग्जाम्पल इसका सोडियम ले रहे हैं तो एट रूम टेम्परेचर पर सोडियम प्लस ओ टू, तो ये हमारा एन ए टू ओ बनाता है जो होता है सोडियम ऑक्साइड। और इसका नेचर कैसा होता है, इसका नेचर होता है हमारा बेसिक। सिमिलरली पोटेशियम मेटल है जो also react with oxygen at room temperature.
ठीक है, पोटेशियम का भी यही रहता है कि ये भी क्या करता है, रूम टेम्परेचर पर रिएक्ट कर लेता है। In fact potassium metal and sodium metal are stored under a kerosene oil to prevent their reaction with the oxygen, moisture and carbon dioxide of air. Okay, तो मीन्स इतना ज्यादा रिएक्टिव होता है कि अगर हम उसको पानी में भी रखते हैं तो क्योंकि रूम टेम्परेचर पे भी वो रिएक्शन करने लगता है तो जल जाता है। इसी तरीके से अगर हम पोटेशियम मेटल को खुला रखेंगे तो ये बहुत ही हार्मफुल होता है सोडियम पोटेशियम को, इसलिए हम इसको पानी में भी कैप्ट नहीं कर सकते क्योंकि ये पानी की ऑक्सीजन के साथ भी रिएक्ट कर लेता है। इसके लिए इसको हम कैरोसिन के अंदर प्रिवेंट करके रखते हैं। तो ये क्या होता है, बहुत जो होता है वायलेंटली रिएक्ट कर जाता है, तो कैरोसिन के अंदर ये वायलेंटली रिएक्ट नहीं करता क्योंकि वहां पे ऑक्सीजन प्रेजेंट नहीं होती है। ठीक है, नेक्स्ट जो हम एग्जाम्पल ले रहे हैं वो लेते हैं मैग्नीशियम का। Magnesium does not react with oxygen at room temperature. ठीक है, तो ये रूम टेम्परेचर पे तो रिएक्ट करता नहीं है, तो लेकिन अगर जब हम हीट करते हैं तो मैग्नीशियम मेटल जो है गर्म बर्न हो जाती है और बर्न होके ये भी क्या करती है, बेसिक ऑक्साइड देती है, यानी कि मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाती है। तो ये मैग्नीशियम ऑक्साइड का जो है हमने फर्स्ट चैप्टर में देखा था कि उसमें हमने मैग्नीशियम का जो रिबन था उसको बर्न किया था एयर की प्रेजेंस में, तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बना था और ये मैग्नीशियम ऑक्साइड भी बेसिक इन नेचर होता है। इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट है हमारा एल्यूमिनियम का। एल्यूमिनियम मेटल भी जब होता है वो हीटिंग पे ही बर्न करते हैं, जब हम उसे हीट करते हैं जब हम उसे, तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड फॉर्म्ड करती है। ठीक है, तो जो एल्यूमिनियम ऑक्साइड बनता है ये जो होता है इसमें थोड़ा सा इसको हम एम्फोटेरिक ऑक्साइड कहते हैं। अब एम्फोटेरिक ऑक्साइड क्या होते हैं, ठीक है, तो उसके लिए क्या होता है, those metal oxide which shows basic as well as acidic behaviour are known as amphoteric oxide. Amphoteric oxide react करते हैं एसिड से भी और बेस से भी और बनाते हैं सॉल्ट ऑफ वाटर। इसका एग्जाम्पल लेते हैं हम एल्यूमिनियम ऑक्साइड। तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट करता है जब, यहाँ पे देखिए एल्यूमिनियम ऑक्साइड जो है ये एच सी एल के साथ रिएक्ट कर रहा है तो ये सॉल्ट बना रहा है, एल्यूमिनियम क्लोराइड जो है ये सॉल्ट है और वाटर को फॉर्म कर रहा है। ठीक है, सेम इसी के साथ साथ हम देखते हैं कि ये जो बेस है एन ए ओ एच हमारा क्या है, बेस है, और एल्यूमिनियम ऑक्साइड जो है बेस के साथ रिएक्ट करके क्या बना रहा है, सोडियम एल्यूमिनेट, और ये हमारा क्या होता है, सॉल्ट होता है ये हमारा, प्लस एच टू ओ हमारा बनाता है। ठीक है, इसी तरीके से जो है जिंक का है, जिंक का एग्जाम्पल है, जिंक ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके जिंक ऑक्साइड बनाती है, आप देख पा रहे होंगे कॉपी में। और जिंक जो है वो एच सी एल के साथ रिएक्ट करके जिंक क्लोराइड बनाती है, और सोडियम हाइड्रोक्साइड जो कि क्या है, बेस है, उसके साथ मिलके सोडियम जिंकेट जो कि सॉल्ट है और वाटर फॉर्म्ड करती है। इसका मतलब ये है कि जो एम्फोटेरिक ऑक्साइड है वो रिएक्ट करते हैं बहुत एसिड और बेस से और फॉर्म करते हैं सॉल्ट और वाटर। तो ये तो आपको एम्फोटेरिक ऑक्साइड तो समझ में आ गए होंगे। इसके बाद हम बात करते हैं reaction of metal with water. Reaction of metal with water बात करते हैं तो when metal react with water ये बनाती है मेटल हाइड्रोक्साइड या मेटल ऑक्साइड। तो ये डिपेंड करता है कि मेटल किससे रिएक्ट कर रही है। मेटल कोल्ड वाटर से रिएक्ट कर रही है, हॉट वाटर से रिएक्ट कर रही है या मेटल स्टीम से रिएक्ट करती है। तो अगर हम मेटल की बात करते हैं और वाटर की बात करते हैं तो मेटल जब वाटर से या कोल्ड वाटर या हॉट वाटर से रिएक्ट करती है तो उस समय मेटल हाइड्रोक्साइड बनाती है और हाइड्रोजन गैस बनाती है। लेकिन मेटल जब स्टीम के साथ रिएक्ट करती है तो मेटल ऑक्साइड बनाती है और हाइड्रोजन गैस निकलती है। अब इसी में हम जो है देखेंगे कि जो पोटेशियम है, जो पोटेशियम है वो कोल्ड वाटर से रिएक्ट कर जाता है क्योंकि ये हाईली रिएक्टिव है, रिएक्टिविटी सीरीज में हमने देखा था। तो पोटेशियम जब वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो पोटेशियम हाइड्रोक्साइड बनाता है, हाइड्रोजन गैस बनाता है, प्लस हीट इसमें से निकलती है। तो ये जो रिएक्शन है ये हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है और बहुत ज़्यादा वायलेंट रिएक्शन होती है। तो ये जो वायलेंट रिएक्शन होती है वो बहुत ज़्यादा एक्सोथर्मिक होती है, इसी की वजह से इसमें जो हाइड्रोजन निकलता है, जो ये हाइड्रोजन निकलता है वो इमीडिएटली फायर को कैच कर लेता है क्योंकि ये हाईली एक्सोथर्मिक है और सेम इसमें सोडियम के साथ भी होता है। लेकिन अगर हम कैल्शियम की बात करें तो जो रिएक्शन होती है ठंडे पानी के साथ कैल्शियम की, इतनी ज़्यादा जो एक्सोथर्मिक नहीं होती, ये बहुत लेस वायलेंट होती है और इसमें जो हीट निकलती है वो सफिशिएंट नहीं होती है कि हाइड्रोजन उसमें फायर को कैच कर सके। ठीक है, नेक्स्ट जो है हमारा आएगा मैग्नीशियम। जो है magnesium does not react with cold water. ठीक है, मैग्नीशियम किसके साथ रिएक्ट करता है? मैग्नीशियम रिएक्ट करता है हॉट वाटर के साथ। तो जब मैग्नीशियम हॉट वाटर के साथ रिएक्ट करता है तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बनाता है, प्लस एच टू गैस इसमें से भी निकलती है। इसी तरीके से अगर हम देखते हैं तो कई मेटल हैं जैसे metal like aluminium, iron and zinc, ये do not react either with cold water और हॉट वाटर। ठीक है, तो नहीं ठंडे पानी से रिएक्ट करते हैं, नहीं गर्म पानी से रिएक्ट करते हैं, but they react with steam. Okay, तो स्टीम के साथ ये रिएक्ट करके जो है ऑक्साइड बनाते हैं, प्लस हाइड्रोजन गैस इसमें से निकलती है। तो इसके लिए हम एक एक्टिविटी शो करेंगे। इसमें आप एक्सपेरिमेंटल सेटअप देख पा रहे होंगे। इस एक्सपेरिमेंटल सेटअप में हमने जो लिया है, एक बॉइलिंग ट्यूब लिया हुआ है, बर्नर लिया हुआ है, डिलीवरी ट्यूब लिया हुआ है और जो है हमने इन्वर्टेड गैस जार लिया हुआ है, एक टब लिया हुआ है। तो आप देखोगे कि सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो बॉइलिंग ट्यूब है उसमें हमें जो वूल रखना है, सोक्ड करके रखना है इन वाटर, और नेक्स्ट हमें रखना है उसी के थोड़ा सा आगे हमें मेटल का जो है सैंपल रखना है। मेटल आप कोई भी ले सकते हैं, कोई भी इन द सेंस मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम है, एल्यूमिनियम, जिंक या आयरन, आप ये मेटल को ले सकते हैं। इसके बाद डिलीवरी ट्यूब है, डिलीवरी ट्यूब के बाद इन्वर्टेड गैस जार हमने लिया हुआ है, उसको सेट किया हुआ है। इसी तरीके से आपको जो एक्सपेरिमेंटल सेटअप है उसको रखना है। इसके बाद हम हीट करना स्टार्ट करेंगे। जब हम इसको हीट करेंगे तो जो हमारा सोक्ड वूल है, जिसमें हमें पानी से हमने जिसको वूल को सोक्ड करके रखा है, उसमें वेपर्स निकलने लगेंगे और ये वेपर जाके मेटल से रिएक्ट करेंगे। जब ये मेटल जब ये वेपर मेटल से रिएक्ट करेंगे तो मेटल ऑक्साइड प्लस हाइड्रोजन देंगे। हाइड्रोजन गैस जो है वो डिलीवरी ट्यूब के थ्रू जो इन्वर्टेड गैस जा रहे हैं वहां पे जाके इकट्ठा हो जाएगा, और जो रेस्ट पार्ट होगा मेटल का वो होगा आपका मेटल ऑक्साइड। तो इस एक्सपेरिमेंट से हम शो करते हैं कि कुछ मेटल्स जो है वो स्टीम के साथ रिएक्ट करती हैं और metal oxide plus hydrogen gas को बनाती हैं। नेक्स्ट जो रिएक्शन है वो हमारी रिएक्शन है मेटल विद डाइल्यूट एसिड्स। तो मेटल जो डाइल्यूट एसिड के साथ रिएक्ट करती है तो मेटल सॉल्ट और हाइड्रोजन बनाती हैं। बट अगर हम कुछ मेटल की बात करें जो लेस रिएक्टिव होते हैं, for example copper, so copper does not react with dilute hydrochloric acid और डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड। और सिल्वर एंड गोल्ड की बात करें तो silver and gold metal also do not react with dilute acids. तो जो लेस रिएक्टिव मेटल है वो बहुत कम, बहुत ज़्यादा कम या नहीं जो होती है नहीं करती है डाइल्यूट एसिड्स के साथ रिएक्शन। इसके बाद नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है एक्वारीजिया। एक्वारीजिया जो है जिसको हम लैटिन लैंग्वेज में बोलते हैं रॉयल वाटर, ये freshly prepared mixture of concentrate hydrochloric acid और कंसंट्रेट नाइट्रिक एसिड का होता है, जिसमें थ्री पार्ट जो होता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है और एक पार्ट जो होता है इसका ये पार्ट होता है आपका नाइट्रिक एसिड का। तो इट कैन डिजॉल्व गोल्ड, मतलब इसमें बहुत ज़्यादा ताकत होती है और ये क्या करता है, ताकत इन द सेंस कि ये गोल्ड को डिसॉल्व करने की कैपेसिटी रखता है, ठीक है। अब बात करते हैं हम कि how do metal react with solution of other metal salt. तो ये हमने फर्स्ट चैप्टर में भी पढ़ा था कि जो हाईली रिएक्टिव मेटल होती हैं वो लेस रिएक्टिव मेटल को डिस्प्लेस कर देती हैं सोल्यूशन में से। तो आप देखिए मेटल ए जो हमारे को इसमें दिया हुआ है, मेटल ए सॉल्ट सोल्यूशन, अगर हम कोई भी मेटल होती है उसको हम बी नाम देते थे, उसका बी लेंगे तो जो हाईली रिएक्टिव मेटल होगी तो salt solution of A plus metal B, आपको मेटल बी मिल जाएगा और सॉल्ट सोल्यूशन जो हमें मिलेगा वो मेटल ए का मिलेगा। मीन्स जो हाईली रिएक्टिव मेटल होती है वो लेस रिएक्टिव मेटल को डिस्प्लेस कर देती है।
इस वीडियो में हमने केमिकल प्रॉपर्टी ऑफ मेटल को डिस्कस किया है। अब इसके आगे हम पढ़ेंगे। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ इसको कमेंट सेक्शन में लिख के भेजिए और please like, share and subscribe और रिकमेंड कीजिए अदर अदर पर्सन को जो वीडियो ये देखना चाहते हैं या जिनको इसकी ज़रूरत है। Thank you.